आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी pizza की रेसिपी। ये इंस्टेंट बनने वाला pizza है, कभी बच्चे घर में ज़िद करते हैं तो आप इस तरीके से pizza बना के बच्चों को खिला सकते हो। इसे बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये मुश्किल से 15 से 20 मिनट में pizza बनकर तैयार होता है। तो देरी ना करते हुए आइए इस pizza की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है एक कटोरी मैदा और इसको हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे करीब एक चम्मच चीनी। चीनी से जो हमारा बेस बनेगा वो बहुत ही अच्छा बनता है, तो आप यहाँ पर चीनी ज़रूर डालें। और इसके बाद डालेंगे यहाँ पर हम बेकिंग पाउडर। तो एक चम्मच डालेंगे हम यहाँ पर बेकिंग पाउडर। आप चाहो तो यहाँ पर थोड़ा सा खाने का सोडा भी डाल सकते हो या फिर बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हो। तो इसके बाद हम यहाँ पर इसे मिक्स करेंगे और इसमें जितनी हमने मैदा यूज़ की है उतनी ही हम यहाँ पर डालेंगे दही। तो जिस कटोरी से मैंने मैदा ली थी तो उसी कटोरी से हम यहाँ पर दही डाल देंगे। ये नॉर्मल घर का जमा हुआ दही है, तो यहाँ यहाँ पर डाल देंगे इसे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हमें करीब तीन से चार मिनट तक इस तरीके से फेंटना है। इसे फेंटने से जो इसमें लम्स थे वो हमारे वो सारे ख़त्म हो जाएंगे। तो तीन से चार मिनट फेंटते फेंटते हमें हो गई हैं, आप देख सकते हो यहाँ पर। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा नमक ऐड कर लेंगे। नमक ऐड करने के बाद भी इसे थोड़ी देर और फेंट लेंगे। तो हमारा जो बैटर तैयार होगा वो इस तरीके से बिल्कुल आप देख सकते हो, बिल्कुल स्मूथ बैटर तैयार हो जाएगा। तो इस तरीके से ही गिरना चाहिए, यहाँ पर इतना पतला होना चाहिए। तो यहाँ पर हम एक फ्राई पैन लेंगे, फ्राई पैन को गर्म करने के लिए रख देंगे और यहाँ पर थो, थोड़ा सा इसमें ऑयल डाल देंगे। हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है, थोड़ा सा ही ऑयल डाल रहे हैं हम यहाँ पर। तो हमने जो भी बैटर तैयार किया था वो इसमें डाल देंगे यहाँ पर। तो हमें यहाँ पर इसे इस तरीके से हिला देंगे पैन को, तो ये बहुत आराम से अपने आप ही जो अपनी जो शेप लेनी है वो फ्राई पैन में अपने आप ही ले लेता है। हमें यहाँ पर कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसे थोड़ी देर ढक के छोड़ देंगे। तो थोड़ी देर हो चुके हैं, यहाँ पर तीन से चार मिनट ही हुए हैं अभी। तो हम इसे एक बार इस तरीके से हिला देंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो आराम से हिल रहा है। तीन से चार मिनट में ही ये तैयार हो जाता है। या फिर आप इसे एक बार चेक भी कर सकते हो हल्का सा उठा के कि आपका जो बेस है नीचे से सही से सिका है कि नहीं। तो आप इसका कलर देख सकते हो, ये बिल्कुल अच्छे से सिककर तैयार हो गया है। तो यहाँ पर हम इसे थोड़ा सा ऑयल यहाँ पर फ्राई पैन में और डाल देंगे और थोड़ा सा ऑयल डालने के बाद इस बेस को हम दूसरी साइड से सेकने के लिए इसमें डाल देंगे, क्योंकि हमारा ऊपर की साइड से यहाँ पर जब सिक चुका है तो हम नीचे की साइड से भी इसे सेक लेंगे। अब यहाँ पर आप गैस बंद कर देंगे और गैस बंद करने के बाद हम यहाँ पर लगाएंगे टमाटो केचप। और टमाटो केचप अगर आपके पास pizza केचप हो तो आप वो भी लगा सकते हो, बट मेरे पास नहीं थी तो मैं इसलिए नॉर्मली टमाटो केचप लगा रही हूँ। और यहाँ पर थोड़े से चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो डाल देंगे ताकि इसमें जो pizza सॉस है वो वाला टेस्ट आ जाए। तो इस तरीके से अच्छे से फैला लेंगे और इसके बाद मैं मेरे पास ये स्लाइस थी, अगर आपके पास मोज़रेला चीज़ हो तो आप मोज़रेला चीज़ भी यूज़ कर सकते हो, या फिर इस तरीके से जो स्लाइस आते हैं वो भी आप ले सकते हो। जो भी आपको अच्छा लगता हो वो आप यूज़ कर सकते हो यहाँ पर। तो हम इस तरीके से पॉलीथीन हटा के इसकी सारी जो स्लाइस है इस तरीके से रख देंगे यहाँ पर।
आप चाहो तो इस स्लाइस को ना थोड़ा थोड़ा तोड़ के भी डाल सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आप पूरी की पूरी स्लाइस रखो, इस तरीके से भी तोड़ तोड़ के भी रख सकते हो इसको। तो और हमने यहाँ पर प्याज ली है, टमाटर और शिमला मिर्च ली है, तो इसको अच्छे से इस तरीके से लगा देंगे। और यहाँ पर थोड़े से मैंने कॉर्न लिए हैं, तो हम यहाँ पर सारी वेजिटेबल्स लगा देंगे। कॉर्न को भी इस तरीके से सारे हम हमारा जो बेस है इस पर रख देंगे। तो कॉर्न को हमने अच्छे से फैला दिया है। इसी तरीके से हमारी जो वेजिटेबल्स हैं उनको भी हम अच्छे से डेकोरेट कर लेंगे। तो आप देख सकते हो कि हमारा pizza देखने में कितना प्यारा लग रहा है। और इसके ऊपर हम थोड़ी सी चीज़ और रख देते हैं। आप चाहो तो पहले वेजिटेबल्स डाल के उसके ऊपर काफ़ी सारी चीज़ रख सकते हो, जैसे भी आपको अच्छा लगे आप इस तरीके से इसे कर सकते हो। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा चीज़ और रख सकते हैं, पहले से हम काफ़ी सारा चीज़ लगा सकते हैं, लगा चुके हैं यहाँ पर। तो हमारा यहाँ पर pizza जो बनेगा बहुत ही चीज़ी वाला और बहुत ही क्रीमी वाला बनेगा। तो थोड़े सा हम यहाँ पर ऑरिगेनो डाल देंगे और यहाँ पर इसके बाद डालेंगे हम चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स यहाँ पर मैंने घर के बनाए हुए चिली फ्लेक्स हैं, मैंने आप चाहो तो इन्हें मार्केट से भी परचेज़ कर सकते हो। उसके बाद मैंने काली मिर्च को भी घर पर ही कूट के इस तरीके से डाल दिया है। साबुत काली मिर्च थी उनको मैंने क्रश कर लिया, उसको इस तरीके से डाल देंगे इसके ऊपर। और थोड़ा सा इसके ऊपर नमक डाल दिया है। फिर गैस ऑन कर लेंगे। गैस ऑन करने के बाद में इसे थोड़ी देर ढक के छोड़ देंगे। तो हमें यहाँ पर करीब इसे छः से सात मिनट तक पकाना है। छः से सात मिनट में ही हमारा जो pizza है उसका बेस आप एक बार चेक कर लीजिएगा कि नीचे से हुआ है कि नहीं हुआ है। तो अभी हल्का हल्का सा नीचे से कच्चा लग रहा है, बहुत अच्छे से क्रिस्पी नहीं हुआ है। तो थोड़ी देर के लिए हम इसका जो ढक्कन है फिर बंद करके छोड़ देंगे और बंद करने के बाद इसे थोड़ी देर बाद फिर देखेंगे। तो तीन से दो से तीन मिनट ही हुई थी करीब। उसके बाद हमने अपने जो pizza था उसको निकाल लिया है फ्राई पैन से। आप देख सकते हो कि हमारा pizza कितना अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। ये बहुत ही जल्दी बनने वाला pizza है गाइस। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you for watching.